Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, वीसीआई यानी वेटनरी काउंसिल ऑफ इंडिया, जिसमें ऑल इंडिया 15% BVSc and AH course के लिए admission होता है, यानी कि वेटनरी course के लिए इसमें admission करवाया जाता है। इसमें 15% all india quota में जो admission होता है वो नीट स्कोर पर ही होता है और स्टेट के कॉलेज इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और 15% ऑल इंडिया के लिए इसमें सीटें अवेलेबल रहती हैं। जो 15% all india quota होता है उसमें जो कॉलेज पार्टिसिपेट करती हैं उसमें 5 private कॉलेज भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जिसमें राजस्थान स्टेट की, हरियाणा की और पंजाब स्टेट की ये 5 कॉलेजें हैं जो इसमें पार्टिसिपेट करती हैं। अब हम बात करें जो state quota है, 85% state quota अपनी counseling स्टेट करवाता है और वो भी नीट स्कोर पर ही होता है। ये सिर्फ 15% all india quota के लिए ही शेड्यूल जारी किया जाता है और वीसीआई की counseling 15% के लिए ही करवाई जाती है। अब इसमें इस बार जो बड़ा चेंज हुआ है वो चेंज ये है कि इसमें दो ही राउंड हो रहे हैं, यानी राउंड 1 और राउंड 2। उसके बाद में तीसरा राउंड stray vacancy round हो रहा है। इसमें पहले ऐसे हुआ करता था कि पहले 4 राउंड हुआ करते थे, first round, second round, third round और उसके बाद में स्टे राउंड हुआ करता था। लेकिन इस बार सिर्फ 3 ही राउंड हो रहे हैं, first round, second round, stay round, और ये 6 सितंबर से स्टार्ट होकर 30 सितंबर तक कंप्लीट हो जाएगी, यानी कि इन 25 डेज में ये counseling कंप्लीट हो जाएगी, वीसीआई की counseling, वेटनरी की counseling. अब एक बार शेड्यूल बता देता हूं मैं आपको। तो राउंड 1 के registration 6 सितंबर से लेके 9 सितंबर तक है। इसमें चॉइस फिलिंग और लॉकिंग भी इसी डेट को है। रिजल्ट 11 सितंबर को आ जाएगा और रिपोर्टिंग first round की 11 से लेके 17 सितंबर शाम 4 बजे तक रहेगी। second राउंड 18 और 19 को registration, choice locking, choice filling है और पेमेंट ऑफ fees भी इसी डेट को है। इसके बाद रिजल्ट 21 सितंबर को आएगा। रिपोर्टिंग 21 सितंबर से 24 सितंबर तक रहेगी, ये भी शाम 4 बजे तक ही रहेगी। इसके बाद में stray vacancy round होगा। stray vacancy round में, आ, सिक्योरिटी fees डिपॉजिट होगी, वो ओबीसी, जनरल, ईडब्ल्यूएस के लिए 50,000 है और एससी, एसटी, पीएच कैंडिडेट के लिए 25,000 है। तो ये सिक्योरिटी fees आपको stray vacancy round में डिपॉजिट करनी होगी। इसमें 25 से लेके 26 तक registration है, पेमेंट fees है, चॉइस फिलिंग है और चॉइस लॉकिंग है। रिजल्ट स्टे का 28 सितंबर को आ जाएगा और ज्वाइनिंग 28, 29 और 30 सितंबर 3 दिन के लिए रहेगी। तो ये तो है इसका शेड्यूल इसमें। अब इसमें stray vacancy round के लिए कुछ कंडीशनें दे रखी हैं, वो मैं आपको बता देता हूं। तो second राउंड के बाद जो भी सीटें वैकेंट रहेंगी उनके लिए stray vacancy round कंडक्ट करवाया जाएगा और इसमें कितनी सीटें वैकेंट हैं stray vacancy round के लिए ये वीसीआई counseling पोर्टल पर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अब इसमें कोई फ्रेश registration fees नहीं लगेगी stray vacancy round में, लेकिन stray vacancy round के लिए सिक्योरिटी fees डिपॉजिट करनी पड़ेगी। वो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए 50,000 और एससी, एसटी, पीएच के लिए 25,000 है इसमें।
इसमें अगर कैंडिडेट को फर्स्ट और second राउंड में seat अलॉट हो जाती है, वो stray vacancy round के लिए एलिजिबल नहीं रहेगा। अलॉट भी हो जाती है, चाहे किसी को seat अलॉट हो गई उसने ज्वाइन नहीं किया वो भी एलिजिबल नहीं रहेगा, और जिसने ज्वाइन कर लिया वो भी एलिजिबल नहीं रहेगा। कहने का मतलब यहाँ साफ है कि फर्स्ट और second राउंड में seat अलॉट होने वाला कैंडिडेट stray vacancy round में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा। अगर किसी कैंडिडेट को stray vacancy round में पार्टिसिपेट करना है तो उसको first round और second राउंड में seat अलॉट नहीं करवानी है। अगर seat अलॉट करवाता है तो उस पर ज्वाइन करके वहीं ये अपना course कर लें। इसके बाद में ये मेरिट बेस पर कैंडिडेट को seat अलॉट होगी जो हर एक course में होती है। तो ये इसका शेड्यूल है वेटनरी का, और इसमें जो चेंज हुआ है इस बार वो एक राउंड कम कर दिया गया है और शॉर्ट टाइम में ही ये counseling कंडक्ट हो रही है, यानी सिक्स सितंबर से थर्टी सितंबर के बीच में सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर ये counseling कंप्लीट हो जाएगी। बाकी अपडेट्स के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।